cbsE Worldz में आपका स्वागत है। तो इस वीडियो में हम कुछ Physical Quantities के डायमेंशनल फॉर्मूले डिस्कस करेंगे, और सिर्फ डायमेंशनल फॉर्मूले ही नहीं बल्कि दूसरी Physical Quantities के साथ उनका क्या रिलेशन होता है और उनके क्या डायमेंशंस होते हैं ये भी हम डिस्कस करेंगे। तो आप अपनी ncert बुक के बिल्कुल लास्ट साइड में जाओगे ना, तो वहाँ पर आपको ये पूरा टेबल मिल जाएगा जिसमें बहुत सारी Physical Quantities और उनकी ये सारी चीज़ें डिटेल दी होगी। तो वो सारे ही आपको याद करने नहीं होते, उनमें से कौन से इंपॉर्टेंट हैं, कौन से अभी आपको याद कर लेने हैं जितनी जल्दी हो सके आपको, तो वो जो इंपॉर्टेंट वाले हैं उनको हम पहले डिस्कस कर लेते हैं। यानी जिन Physical Quantities के बारे में अभी तक आपने पढ़ा है उनके डायमेंशन तो अभी आपको पता होने ही चाहिए, ठीक है। तो वही वाले सिर्फ यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। तो पहली Physical Quantity हमारे सामने है, उसका नाम है एरिया। तो एरिया क्या होता है आपने पढ़ा ही है, लेंथ मल्टीप्लाई बाई ब्रेथ होता है। अब डायमेंशन की बात करें तो ये चीज़ मैंने आपको सिखाई है कि चाहे लेंथ कह लो या ब्रेथ कह लो या हाइट कह लो, ये तीनों ही एक तरह की लेंथ है। और लेंथ के लिए हम डायमेंशन क्या यूज़ करते हैं, एल यूज़ करते हैं। तो एक डायमेंशन यहाँ से मिलेगी, दूसरी डायमेंशन यहाँ से मिलेगी, तो ये क्या हो जाएगा, एल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से हम इसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो डायमेंशन बेसिकली क्या होता है, पावर होती है जो बेस क्वांटिटी है उसकी। जैसे बेस क्वांटिटी यहाँ पर लेंथ है ना, तो लेंथ की कितनी पावर है, टू पावर है, यानी यहाँ पर इसकी डायमेंशन टू हो जाएगी। पढ़ने में तो हम ये कह सकते हैं, लेकिन लिखने में हम इस तरह से लिख सकते हैं। तो इस तरह से लिखा हो, इसका मतलब आप इसे कैसे पढ़ोगे, एल की पावर टू इस तरह से नहीं पढ़ोगे। अगर डायमेंशन की बात करें तो आप इसे पढ़ोगे टू डायमेंशन ऑफ लेंथ। वही डायमेंशनल फॉर्मूला की बात कर लें तो जो आपके बेसिक से बेस क्वांटिटीज़ हैं उनको आपको दिखाना ज़रूरी होता है। यानी जब डायमेंशन का कॉन्सेप्ट स्टार्टिंग में इंट्रोड्यूस किया गया था तो वहाँ पर तीन बेस क्वांटिटीज़ हमने डिस्कस की थी, मास, लेंथ और टाइम। तो ये तीनों होने चाहिए। बाकी उसके बाद सेवन क्वांटिटीज़ है तो सातों लिखने की ज़रूरत नहीं होती। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, मास का कितना डायमेंशन है, तो मास का तो कोई है ही नहीं एरिया के अंदर, कोई डिस्कशन ही नहीं होता, तो जीरो हम लिखेंगे। लेंथ का टू है तो एल स्क्वायर हो जाएगा। टाइम का भी कोई डिस्कशन नहीं होता एरिया के अंदर, टाइम एरिया के फॉर्मूले में टाइम भी नहीं आता, तो टाइम का भी डायमेंशन जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा हो गया। अब सेकंड बात कर लेते हैं वॉल्यूम का। तो वॉल्यूम क्या होता है, आप कहोगे length multiply by breadth multiply by height. तो ये तीनों एक तरह की लेंथ ही है, तो एल की पावर थ्री हो जाएगा। ये इसका डायमेंशन है। लिखा इस तरह जाएगा, यानी इस तरह से भी लिख सकते हैं, स्टेटमेंट के फॉर्म में भी लिख सकते हो। यानी आप ऐसे लिख सकते हो volume has three dimension in length, या आप इस तरह से ही लिख सकते हो जैसा कि यहाँ पर यूज़ किया गया है। डायमेंशनल फॉर्मूले की बात कर लें तो यहाँ पर मास वगैरह भी दिखा देंगे, तो मास तो है नहीं तो पावर जीरो, एल की पावर थ्री, टाइम भी नहीं होता वॉल्यूम के फॉर्मूले में तो टी की पावर जीरो, ये हमारा काम हो गया। अब तीसरी Physical Quantity ये क्या है, मास डेंसिटी, जिसे हम शॉर्ट में डेंसिटी कहते हैं ना, तो उसका पूरा नाम होता है मास डेंसिटी। इसका रिलेशन दूसरी Physical Quantity के साथ, या हम कह सकते हैं सिंपल इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो आप कहोगे ये तो होता है हमारा मास अपॉन वॉल्यूम।
मास के लिए हम क्या डायमेंशन यूज़ करते हैं, आप कहोगे कैपिटल एम यूज़ करते हैं। वॉल्यूम हमारा डिवीजन में है, वॉल्यूम का डायमेंशन अभी हमने निकाला है एल की पावर थ्री। इस तरह लिख सकते हो या एक ही ब्रैकेट के अंदर दोनों को लिख सकते हो, एम एल की पावर माइनस थ्री। तो डायमेंशन इस तरह लिखा जा सकता है या स्टेटमेंट के फॉर्म में भी लिखा जा सकता है, लेकिन पढ़ा स्टेटमेंट के फॉर्म ही में जाएगा। यानी आपसे ओरली आपसे कोई पूछे कि what is the dimension of density, तो आप कहोगे density has one dimension in mass and minus three dimension in length. लेकिन जब लिखने को कहा जाए तो आप ये जो मैंने बोला है इसे आप स्टेटमेंट के फॉर्म में लिख सकते हो या इस तरह से भी आप लिख सकते हो, ठीक है। अब डायमेंशनल फॉर्मूले की बात कर लेते हैं। यहाँ पर m तो है ही है, L की पावर माइनस थ्री, टाइम नहीं है तो t की पावर हम जीरो कर देंगे। लेकिन अगर आपसे ओरली पूछे what is the dimensional formula of density, तो आप कहोगे m L की पावर माइनस थ्री टी की पावर जीरो, ठीक है, ये हो जाएगा फॉर्मूला। तो ओरली फॉर्मूले को बोला भी वैसे ही जाएगा जैसे लिखा हुआ है और लिखा भी ऐसे ही जाएगा जैसे यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है। तो डायमेंशंस और डायमेंशनल फॉर्मूले में कंफ्यूज नहीं होना है। थर्ड वाला है हमारा फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी क्या होता है, टाइम का इन्वर्स होता है, यानी one upon time, basically time period होता है, ठीक है। किसी के स्पेसिफिक टाइम की बात हो रही होती है कि इस टाइम से लेके इस टाइम तक, ठीक है। तो यहाँ पर वन अपॉन टाइम पीरियड हो गया। तो वन अपॉन टाइम पीरियड यानी टाइम को किससे डिनोट करते हैं, कैपिटल टी से, तो ये हमने डिनोट कर दिया। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, ठीक है, एक ब्रैकेट के अंदर टी की पावर माइनस वन। डायमेंशनल फॉर्मूले की बात कर लें तो मास तो है नहीं, मास की पावर जीरो, लेंथ भी नहीं, लेंथ की पावर जीरो, टी की पावर माइनस वन, ये ब्रैकेट बंद। फिफ्थ वाले की बात कर लेते हैं, वेलोसिटी या स्पीड, इन दोनों का डायमेंशन सेम होता है। तो वेलोसिटी का फॉर्मूला लिख लो या स्पीड का लिख लो, जो भी दिया हो, ठीक है। जैसे वेलोसिटी का आपका पूछा होगा तो डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम लिख लेना, स्पीड पूछा होगा तो डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, लेंथ होती है बेसिकली, तो ये हमने लेंथ का डायमेंशन लिख लिया। टाइम का तो हमारा टी होता है, ये हो गया। इसको दूसरी तरह से भी लिख सकते हो जैसे हमने डिस्कस किया, ठीक है। तो फॉर्मूले की बात कर लें, मास तो है नहीं, मास की पावर जीरो, लेंथ की पावर वन और टाइम डिनोमिनेटर में है, ऊपर आएगा तो माइनस वन हो जाएगा। एसेलरेशन की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो ये change in velocity per unit time, जिसे हम शॉर्ट में क्या कहते हैं, वेलोसिटी अपॉन टाइम, तो ये रिलेशन हो गया। वेलोसिटी का डायमेंशन अभी हमने निकाला है तो उसी को हम लिख लेंगे, यानी m तो होता नहीं, तो एल टी की पावर माइनस वन, सिंपल हम ये लिख सकते हैं, डिवाइडेड बाई टाइम क्या है, टी से डिनोट कर देंगे। डायमेंशनल फॉर्मूले की बात कर लेते हैं, यहाँ मास तो होगा नहीं तो मास की पावर जीरो, एल तो हमारा सिंपल वन ही है, एल वन लिख लो, टी की पावर देखो एक माइनस ऊपर है, नीचे एक डिनोमिनेटर में टी है, ऊपर जाएगा ये भी माइनस वन हो जाएगा, तो माइनस वन और माइनस वन माइनस टू हो जाएगा, ठीक है। तो ये माइनस टू, ये ब्रैकेट बंद। अब फोर्स की बात कर लेते हैं, तो फोर्स क्या होता है, आप कहोगे mass multiply by acceleration, F is equal to M A होता है। तो मास का डायमेंशन क्या होता है, आप कहोगे एम, एसेलरेशन का डायमेंशन हमने निकाला था एल टी की पावर माइनस टू, ठीक है। तो इस तरह से लिखने का मतलब क्या है, आप कहोगे यानी आप यहाँ पर पूरा एक साथ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है कि मास का कितना डायमेंशन है, लेंथ का कितना डायमेंशन है, टाइम का कितना डायमेंशन है। आप सिंपल इसे शॉर्ट में ये भी कह सकते हो कि फोर्स के अंदर मास का वन डायमेंशन है और एसेलरेशन का वन डायमेंशन है, ठीक है। इसीलिए देखो मास को अलग लिखा, एसेलरेशन को अलग लिखा। जब फॉर्मूले की बात करेंगे तो सब कुछ मिला के सिंप्लीफाई करके लिखेंगे, यानी m हो गया, l हो गया, t की पावर माइनस टू, ठीक है। पावर वन हो तो चाहे शो करना चाहे ना करना, ना करना ही बेहतर है क्योंकि पावर वन तो हम दिखाते नहीं है। एट्थ वाले की बात कर लेते हैं, इम्पल्स। ये क्या होता है? तो ये आपका होता है फोर्स मल्टीप्लाई बाई टाइम। कितने टाइम तक फोर्स लग रही वो आपका इम्पल्स निकलेगा यहाँ से। तो फोर्स का डायमेंशन हमने निकाल लिया, तो फोर्स का डायमेंशन लिख लेंगे एम एल टी की पावर माइनस टू, और फिर टाइम है तो टाइम का डायमेंशन टी लिख लेंगे। तो यहाँ पर लिखने का मतलब क्या है, शॉर्ट में आप कह दोगे कि इम्पल्स के अंदर फोर्स का एक डायमेंशन है, क्योंकि फोर्स का स्क्वायर होता अगर, तो यहाँ होल पावर टू आ जाती, तो हम कहते हैं फोर्स के दो डायमेंशन है। तो जब बड़ी Physical Quantity जिसके अंदर बेस क्वांटिटी बहुत ज़्यादा आ जाती है तो वहाँ एक एक क्वांटिटी गिनाने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि उसके एक छोटा जो यूनिट होती है, जैसे इंपल्स है ना, तो इंपल्स के अंदर फोर्स आ रहा है, फोर्स को सिंप्लीफाई करने की जरूरत नहीं है डायमेंशन में। सिंपल आप कह दोगे फोर्स का एक डायमेंशन है और टाइम का एक डायमेंशन है। लेकिन जब फॉर्मूला लिखोगे तो फाइनली बिल्कुल सिंप्लीफाई करके आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर m लिख लेंगे, L लिख लेंगे। देखो यहाँ पर माइनस टू पावर है और t के पावर यहाँ पर वन है, तो पावर साइड हो जाती है, यानी t की पावर माइनस वन हो जाएगा। अब नाइन्थ वाला बात कर लेते हैं, वर्क की बात कर लो या एनर्जी, इन दोनों का ही जो डायमेंशन होता है या डायमेंशनल फॉर्मूला होता है वो सेम होता है। तो वर्क का फॉर्मूला क्या होता है, फोर्स मल्टीप्लाई बाई डिस्टेंस, ठीक है। वर्क पावर एनर्जी में आप ये सीखोगे, तो वर्क और एनर्जी ये तो आपने पढ़ा ही होगा, तो इसीलिए मैंने यहाँ पर इसे लिख दिया। तो फोर्स का डायमेंशन हमने सीख लिया, क्या होता है, एम एल टी की power minus two, bracket close. अब डिस्टेंस का क्या होता है, लेंथ ही तो होती है, डिस्टेंस भी एक तरह की लेंथ है, तो एल लिख देंगे। अब डायमेंशनल फॉर्मूले में सब कुछ सॉल्व करके हम लिखेंगे एम, तो एक एल यहाँ पर, एक एल यहाँ पर है, पावर ऐड हो जाएगी, एल की पावर टू हो जाएगी, यानी एल स्क्वायर टी की पावर माइनस टू। तो ये डायमेंशनल फॉर्मूला हो गया, वर्क कह लो या एनर्जी। टेंथ वाला बात कर लेते हैं, ये आपका पावर है, तो पावर क्या होता है, तो पावर आपका वर्क, कितने टाइम में वर्क किया जा रहा है, वर्क पर यूनिट टाइम होता है, यानी वर्क डिवाइडेड बाई टाइम। तो वर्क का हमने डायमेंशन निकाल लिया, कितना होता है, आप कहोगे एम एल स्क्वायर टी की power minus two divided by T. Dimensional फॉर्मूले की बात कर लेते हैं, तो एम हो जाएगा, एल स्क्वायर हो जाएगा, देखो टी की पावर माइनस टू तो पहले से है, ये डिनोमिनेटर वाला ऊपर जाएगा तो ये भी माइनस में आ जाएगा, तो माइनस थ्री हो जाएगी पावर, तो टी की पावर माइनस थ्री। मोमेंटम की बात कर लेते हैं, तो ये क्या होता है हमारा मास मल्टीप्लाई बाई वेलोसिटी। तो मास का डायमेंशन क्या होता है, एम लिखते हैं, वेलोसिटी का एल टी की पावर माइनस वन, ठीक है। सॉल्व कर लेंगे यहाँ पर तो डायमेंशनल फॉर्मूला बन जाएगा एम एल टी की पावर माइनस वन।
ट्वेल्थ वाले की बात कर लेते हैं, प्रेशर कह लो या एक चीज़ आगे आप पढ़ोगे स्ट्रेस, तो इन दोनों का डायमेंशन सेम होता है। तो प्रेशर आपका क्या होता है, फोर्स अपॉन एरिया, यही आपका स्ट्रेस का भी फॉर्मूला होता है। अब डायमेंशन की बात कर लें तो फोर्स की डायमेंशन लिख लो एम एल टी की पावर माइनस टू, और एरिया का डायमेंशन क्या होता है आप कहोगे एल स्क्वायर होता है। इसे सिंप्लीफाई कर लोगे तो आपका डायमेंशनल फॉर्मूला बन जाएगा एम, डिनोमिनेटर में जो एल का स्क्वायर है ये ऊपर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, और एक हमारे पास प्लस का एल ही है, तो ये सॉल्व करोगे तो एल की पावर माइनस वन, टी की पावर माइनस टू हो जाएगा। अब थर्टीन वाला देख लेते हैं, स्ट्रेन। ये क्या होता है, जैसे मान लो हमारे पास कोई एक रेक्टेंगुलर शीट थी, इसकी लेंथ को हमने बढ़ा दिया, ठीक है, तो ये हमारी लेंथ बढ़ गई, तो लंबा हो जाएगा तो उसकी जो चौड़ाई है वो कम हो जाएगी ऑटोमेटिकली। तो लेंथ क्या हो गई, चेंज हो गई, लेंथ के साथ साथ जो ब्रेथ है वो भी चेंज हो गई। अब मान लो कोई थ्री डी ऑब्जेक्ट है तो वहाँ पर कुछ हाइट में भी चेंज आया होगा, तो हम क्या कहते हैं स्ट्रेन के अंदर कि जितना चेंज आ रहा है, जैसे लेंथ में चेंज आ रहा है तो हम कहेंगे delta L divided by L. अगर ब्रेथ में जो चेंज आ रहा है उसको हम क्या लिखेंगे, डेल्टा बी डिवाइडेड बाई जो ओरिजिनल ब्रेथ थी वो। इस तरह से हाइट के अंदर कितना स्ट्रेन आ रहा है वो हमको पता करना है, तो हम क्या लिखेंगे, हाइट में कितना चेंज हो रहा है डेल्टा एच, और ओरिजिनल यानी पहले कितना हाइट थी चेंज होने से पहले, तो ये लिख देंगे। तो लेंथ जो चेंज होती है, जैसे मान लो थ्री मीटर थी अब टू मीटर हो गई, तो मैं पूछूं आपसे कितना चेंज आया, तो आप कहोगे थ्री माइनस टू यानी वन मीटर का चेंज आया। तो अगर लेंथ में से लेंथ माइनस करोगे तो लेंथ ही आएगी, यानी जो चेंज होगा लेंथ कह लो, ब्रेथ कह लो, हाइट कह लो, वो भी आपका लेंथ का ही होगा, और लेंथ ब्रेथ हाइट ये भी लेंथ है, ठीक है। तो इसका पहले हम फॉर्मूले की बात कर लें, क्या होता है, चेंज इन डायमेंशन। डायमेंशन में जो चेंज होता है, जैसे यहाँ लेंथ की बात कर रहे हैं तो लेंथ में कितना चेंज होता है, स्ट्रेन बेसिकली लेंथ से ही रिलेटेड होता है। ये जनरल वाला डायमेंशन ना समझ लेना जो हम पढ़ रहे हैं, ठीक है, उस हिसाब से तो टाइम का भी डायमेंशन होता है, ओरिजिनल डायमेंशन आ जाएगा, ठीक है। तो चेंज इन डायमेंशन यानी लेंथ वाली जो डायमेंशन है उनमें क्या चेंज आ रहा है, ठीक है, तो लेंथ का आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर भी एल आएगा, जैसे मैंने बताया था जो चेंज इन लेंथ होता है तो वो भी एक तरह की लेंथ ही होती है, डिवाइडेड बाय जो ओरिजिनल डायमेंशन है लेंथ का वो रहेगा, ठीक है। तो किसी एक डायमेंशन में अगर चेंज आ रहा है, जैसे लेंथ में चेंज आ रहा है तो ये हो गया, अगर मान लो दोनों में आ रहा है या तीनों साइड में आ रहा है, लेंथ भी चेंज हो रही है, ब्रेथ भी चेंज हो रही है, हाइट भी चेंज हो रही है, तो यहाँ पर एल की पावर थ्री कर देंगे और डिवाइडेड बाई एल की पावर थ्री। जब स्ट्रेन पढ़ोगे तो वहाँ डिटेल में ज़्यादा समझ में आएगा, यहाँ शॉर्ट में इतना समझ लो। अब इसके डायमेंशन की बात कर लें तो देखो लेंथ और लेंथ कैंसिल आउट हो जाएगा। अगर यहाँ भी देख लो तो यहाँ पावर थ्री है, यहाँ पावर थ्री, तो ये थ्री ऊपर जाएगा माइनस थ्री, ज़ीरो हो जाएगा। यानी मास और टाइम का तो डायमेंशन पहले भी नहीं था, लेंथ का जो डायमेंशन था वो कैंसिल आउट हो जाएगा, जैसे कि मैंने आपको रूल पढ़ाया था सारा। तो इसलिए हम कह देंगे कि मास का डायमेंशन भी जीरो, लेंथ का डायमेंशन भी जीरो और टाइम का भी डायमेंशन जीरो, ठीक है। लेंथ, लेंथ वाला तो कैंसिल आउट होकर जीरो हो गया। तो स्ट्रेन क्या होता है कि डायमेंशन लेस क्वांटिटी होती है, कोई भी इसका डायमेंशन नहीं होता। फोर्टीन वाले की बात कर लें तो एंगल कह लो या आपका एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, इन दोनों का डायमेंशन सेम होता है।
तो एंगल का फॉर्मूला क्या होता है, आप कहोगे आर्क अपॉन रेडियस होता है, ये एंगल का फॉर्मूला होता है। एंगुलर डिस्प्लेसमेंट भी यही होता है। जैसे मान लो हमारे पास सर्कुलर कोई चीज़ है ना, तो यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट था, वो चलते हुए यहाँ पहुँचा, तो हम कहते हैं कितना थीटा चेंज हुआ, कितना एंगल चेंज हुआ, ठीक है, इसी को कहते हैं एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। तो इसका भी यही फॉर्मूला होगा। और आर्क भी क्या है, जैसे हमारा ये आर्क होती है ना, ये हमने बनाया, तो ये हमारी आर्क है, तो ये भी एक तरह की लेंथ है, और रेडियस ये भी एक तरह की लेंथ है। तो आर्क भी हमारा लेंथ है डिवाइडेड बाई जो रेडियस है वो भी एक तरह की लेंथ है, तो ये डिवाइड हो जाएगा, तो ये भी डायमेंशन लेस हो जाएगा। यानी यहाँ भी हम क्या कहेंगे, एम की पावर ज़ीरो, एल की पावर ज़ीरो, टी की पावर ज़ीरो। फिफ्टींथ वाले की बात कर लेते हैं, तो जो हमारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो होते हैं, sine, cos, tan, cosec, sec, cot, ये सारे ही डायमेंशन लेस होते हैं। क्योंकि जैसे मान लो हम टेन थीटा की बात कर लें, तो आप कहोगे परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो परपेंडिकुलर क्या है, ये भी लेंथ है, बेस भी लेंथ है, हाइपोटेन्यूज की बात कर लो वो भी बेस, वो भी लेंथ है, तो सब लेंथ ही है। तो कोई भी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो होता है वहाँ पर हमारे न्यूमरेटर में भी लेंथ आता है, डिनोमिनेटर में भी लेंथ आता है, तो लेंथ डिवाइडेड बाई लेंथ। तो यहाँ पर हम डायमेंशन इस तरह से निकाल लेंगे, कैंसिल आउट हो जाएगा। डायमेंशनल फॉर्मूला की बात कर लें, मास तो पहले भी नहीं था, लेंथ हमारा कैंसिल आउट होकर जीरो हो जाएगा और टाइम हमारा जीरो। ये भी एक डायमेंशनलेस क्वांटिटी होती है, यानी कोई भी डायमेंशन नहीं होता जितने भी आपके ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज होते हैं। सिक्सटीन वाले की बात कर लें, एंगुलर वेलोसिटी की, तो जैसे नॉर्मल वेलोसिटी में हम देखते थे कितना डिस्प्लेसमेंट हो रहा है टाइम के रिस्पेक्ट में, तो एंगुलर वेलोसिटी में कुछ नहीं है, बस कितना एंगल चेंज हो रहा है टाइम के हिसाब से वही हमको देख लेना है। तो एंगल डिवाइडेड बाई टाइम। अभी हमने देखा था फोर्टीन में एंगल का कोई डायमेंशन नहीं होता, तो जैसे मान लो सिर्फ लेंथ का ही लिख लें, एल की पावर ज़ीरो, क्योंकि लेंथ रहता है लेकिन वो कैंसिल आउट होकर ज़ीरो हो जाता है, डिवाइडेड बाई टाइम का डायमेंशन तो टी है। डायमेंशनल फॉर्मूले की बात कर ले तो मास का कोई डायमेंशन नहीं, लेंथ का कोई डायमेंशन नहीं, टी की पावर माइनस वन आ जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से सेवनटीन वाला हमारा एंगुलर एसेलरेशन की बात कर लें, तो जैसे नॉर्मल एसेलरेशन हम देखते हैं ना, वेलोसिटी पर यूनिट टाइम, उसी तरह यहाँ पर angular velocity per unit time ये हो जाएगा। एंगुलर वेलोसिटी का हमने निकाला था कितना होता है, सिर्फ टाइम का होता है वो भी माइनस वन, ठीक है। और टाइम की बात कर लें तो ये टी होता है, ये टी ऊपर चला जाएगा तो पावर माइनस टू हो जाएगी, यानी एम तो जीरो ही है, एल जीरो ही है, टी की पावर माइनस टू। एटीन्थ वाला हमारा है वेव लेंथ, तो लेंथ नाम आ रहा है, इसका मतलब इसका डायमेंशन कैसा होगा, सिर्फ लेंथ वाला होगा, ठीक है। तो वेवलेंथ एक तरह की क्या होती है, डिस्टेंस होती है। डायमेंशनल फॉर्मूले की बात कर ले, मास की पावर जीरो, लेंथ का एक डायमेंशन होता है, टाइम की कोई डायमेंशन नहीं। अब ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की बात कर ले तो आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा ग्रेविटेशनल फोर्स का क्या होता है, G M one M two upon R square. तो हमको जी का निकालना है डायमेंशन, तो क्या हो जाएगा, एफ आर स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, ये स्क्वायर है, divided by M one M two, ठीक है। तो यही आपको लिख लेना है, फोर्स हो जाएगा और हमारा डिस्टेंस हो जाएगा, इसका स्क्वायर डिवाइडेड बाई जो दोनों मास है हमारे उनका मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। तो ये ग्रेविटेशनल कांस्टेंट आ जाएगा। अब फोर्स का डायमेंशन आप लिख लो, आप कहोगे एम एल टी की पावर माइनस टू, डिस्टेंस का स्क्वायर है, डिस्टेंस भी एक तरह की लेंथ ही है, तो एल स्क्वायर हो गया डिवाइडेड बाई मास और एक दूसरा मास, ठीक है। इसे जो सॉल्व करोगे तो आपका डायमेंशनल फॉर्मूला बन जाएगा। तो ये बनेगा एम की पावर माइनस वन, एल की पावर थ्री और टी की पावर माइनस टू। चार्ज के बारे में आपने पढ़ा होगा, यानी करंट क्या होता है आपका, चार्ज अपॉन टाइम होता है। तो चार्ज आपसे पूछ रहा है तो ये टाइम और करंट जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो चार्ज को आप क्या लिख सकते हो, current multiply by time. Current का डायमेंशन किससे डिनोट करते हैं, जो हमारा एम्पियर होता है तो ए से डिनोट करते हैं, ठीक है। और टाइम का हमारा टी हो गया। तो मास का कोई डायमेंशन है नहीं है, यहाँ पर लेंथ का भी कोई डायमेंशन नहीं है, टाइम का एक डायमेंशन है और हमारा जो करंट है उसका एक डायमेंशन है, ठीक है। तो इस तरह से हम लिख लेंगे। अब देखते हैं हम वोल्टेज का, ठीक है, या हम कह सकते हैं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल या इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, इन सब का डायमेंशन सेम होता है। तो इसका फॉर्मूला होता है जो कि डिटेल में आगे सीखोगे, वर्क अपॉन चार्ज, ठीक है। वर्क का डायमेंशन हम डिस्कस कर चुके हैं, एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस टू होता है, डिवाइडेड बाई चार्ज का भी हमने निकाला है, सिर्फ टाइम और करंट का होता है यहाँ पर। जब सॉल्व करोगे तो एम आ जाएगा, एल स्क्वायर हो जाएगा, टी की पावर माइनस थ्री और ए। रेसिस्टेंस, आपने ये फॉर्मूला पढ़ा होगा, V is equal to I R. R आपसे पूछ रहा है यानी ये V divided by I हो जाएगा, ठीक है। तो रेसिस्टेंस आपका क्या होता है, potential difference divided by current. Potential difference का भी हमने निकाला है एम एल स्क्वायर टी के पावर माइनस थ्री ए, और करंट का क्या होता है, एम्पियर होता है, ये बेस क्वांटिटी है तो ए से डिनोट करते हैं। यहाँ पर ए की पावर माइनस वन आएगी ना, ठीक है, न्यूमरे डिनोमिनेटर में था तो ये ऊपर जाएगा, इसलिए यहाँ पर भी ए की पावर हमारी माइनस वन आएगी। तो फाइनल फॉर्मूला यहाँ क्या हो जाएगा, एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस थ्री और ए की पावर माइनस टू। इलेक्ट्रिकल रेसिस्टिविटी, या हम बात कर लें इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी, तो इन सब का, इन दोनों का डायमेंशन सेम होता है। तो रेसिस्टिविटी आपने पढ़ी है, कंडक्टिविटी बाद में पढ़ोगे, तो आपने ये फॉर्मूला पढ़ा होगा रेसिस्टेंस का, रो एल बाई ए। तो इसी रेसिस्टिविटी का हमको निकालना है। तो रेसिस्टिविटी आप कैसे निकालोगे, तो आप कहोगे रेसिस्टेंस का ए मल्टीप्लाई कर देंगे डिवाइडेड बाई एल, तो यही फॉर्मूला हो जाएगा, resistance multiply by area divided by length. तो रेसिस्टेंस का डायमेंशन लिख लो, एरिया का डायमेंशन लिख लो, एल स्क्वायर, लेंथ का हमारा एल होता है। इसको जो सॉल्व करोगे तो आपका फॉर्मूला बन के आएगा, ठीक है, ये डायमेंशनल फॉर्मूला हो गया। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आपने पढ़ा होगा, speed of light in vacuum divided by speed of light in जिस मीडियम की आपको बात कर रहे हो, तो दोनों ही स्पीड है। स्पीड का डायमेंशन आपने पढ़ा ही है, एल टी की पावर माइनस वन, नीचे भी आपका स्पीड ही है एल टी की पावर माइनस वन, तो ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा। और फाइनली मास का भी कोई डायमेंशन नहीं, लेंथ का भी, लेंथ का भी कोई डायमेंशन नहीं और टाइम का भी डायमेंशन नहीं। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एक डायमेंशनलेस क्वांटिटी है।
अब पावर ऑफ लेंस क्या होता है आपने पढ़ा होगा, वन अपॉन फोकल लेंथ होता है। तो फोकल लेंथ क्या है, लेंथ ही एक तरह की है, लेंथ लेंथ लिखा ही हुआ है, तो डिनोमिनेटर में ऊपर आएगा तो माइनस वन हो जाएगा। इसे ऐसे लिख सकते हैं, मास तो कुछ नहीं है, लेंथ की पावर माइनस वन और टाइम भी हमारा ज़ीरो है। फिर लास्ट में हम देख लेते हैं ट्वेंटी सिक्स वाला मैग्निफिकेशन। ये क्या होता है आपका, image distance divided by object distance. तो दोनों ही डिस्टेंस है, यानी दोनों ही एक तरह की लेंथ है, लेंथ डिवाइडेड बाई लेंथ। तो ये क्या हो जाएगा, मास तो पहले भी नहीं था, लेंथ कैंसिल आउट होकर जीरो हो गया, टाइम जीरो, यानी ये भी क्या है, एक डायमेंशनलेस क्वांटिटी है। तो ये जो हमने 26 Physical Quantities के डायमेंशन सीखे, ये तो अभी आपको याद होने चाहिए, ठीक है, जितना जल्दी हो सके इसे याद कर लो। अब अगला क्वेश्चन ये आता है कि क्या बस इतना ही याद करना है, इससे ज़्यादा नहीं याद करना? तो इसका आंसर है नहीं, यानी ये वो चीज़ें हैं जो अभी तक आपने पढ़ी होंगी, तो वो अभी तक जो चीज़ें पढ़ी उसका डायमेंशन हमने डिस्कस कर लिया। अब आगे के चैप्टर्स में जैसे जैसे आगे बढ़ते जाओगे, नई नई Physical Quantities के बारे में जानोगे, उनके फॉर्मूले आप पढ़ोगे, तो वहीं पर आपको उनके डायमेंशन भी तैयार कर लेने हैं। अब कुछ स्कूल में टीचर होते हैं, वो पता नहीं कौन कौन सा डायमेंशन शुरू में ही याद करवा देते हैं, तो रट्टा नहीं मारना, जो आपने पढ़ा है उसका डायमेंशन प्रिपेयर कर लो, क्योंकि उसका फॉर्मूला पढ़ा होगा, कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा, आपको याद होगा। जो चीज़ अभी नहीं पढ़ी उसका डायमेंशन याद करके करोगे क्या? तो जब उसे पढ़ना, जब उसका फॉर्मूला डिस्कस होगा तो वहीं पर उसे याद कर लेना, ठीक है। तो सेकंड चैप्टर की जो भी सिलेबस में टॉपिक्स थे वो सारी वीडियो अपलोड हो चुकी है, या और भी चैप्टर्स की जो वीडियोस आपको देखनी है तो सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए, अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए। उसके बगल में एक बेल का आइकन होगा, उसको दबा के ऑल पे क्लिक कर देंगे तो जब भी नई वीडियो आएगी आपको मैसेज आ जाएगा। Okay, thank you.